सबी किस्मों की बुवाई के लिए वैसे 15 जून से जुलाई के तीसरे सब्ताह तक का समय ठीक माना गया है लेकिन जुलाई महिने के पहले 15 दिन बुवाई के लिए सबसे अच्छे रहते हैं चुंकि बुवाई के समय का सारा दारोमदार वर्शा पर रहता है इसलिए जरूरी है कि मानसून की बुवाई योग्य पहली वर्शा के फौरण बाद बाजरे की बुवाई कर दी जाए बुवाई में देर करना ठीक नहीं जैसे जैसे देर होगी उपज में कमी का अंदेशा बढ़ता जाएगा बुवाई में देर होने पर दाना पढ़ते समय तक तापमान आवश्यक्ता से कम हो चुका होता है जिससे दाने कम मात्रा में बन पाते हैं और जोगिया रोग को भी बढ़ावा मिलता है इन ही सब कारणों से उपज आंत्ते काफी कम हो जाती है बाजरे की खेती के लिए बलुई दोमट मिट्टी ठीक रहती है भारी मिट्टी और पानी भराव वाले खेत में बाजरा नहीं बोना चाहिए बुआई के दो तीन सप्ता पहले खेत में दस बारे गाड़ी गोबर की सड़ी हुई खार प्रति हेक्टेर डालना अच्छा रहता है बिना सड़ी हुई खार डालने पर फसल में दीमक और सफेद लट के प्रकोप की आशन का बढ़ जाती है सफेद लट के प्रकोप वाले क्षेत्रों में सफेद लट और दीमक आदिकी रोक थाम के लिए एक किलो बीज में तीन किलो क्यूनौल फास पांच प्रतिशत या कार्बो फ्यूरॉन तीन प्रतिशत कण मिला कर बुआई करना चाहिए केवल दीमक का ही प्रकोप संभावित हो तो बुवाई से पहले 25 किलो एंडोसलफॉन चार प्रतिशत या क्यूनौल फास एक दशमलव पांच प्रतिशत चून तथी हेक्टेयर भुरक कर भूमी में मिलाना चाहिए